Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. आज बहुत दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक आप सभी लोगों के साथ शेयर करना है मुझे। तो चलिए, पहला वाला जो टॉपिक है वो है कैलकाटा यूनिवर्सिटी के जितने सारे स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए कि देखिए बीए, बीएससी, ऑनर्स, जनरल और मेजर का जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का, आप लोगों का एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन आया हुआ है उसमें एक चेकलिस्ट है, जो चेकलिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये चेकलिस्ट अपलोड करना कंप्लीट हो गया है पाँच ही फरवरी को, यानी कि आठ तारीख से आप लोगों का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, देखिए एक बार देख लेते हैं कि जो ओरिजिनल नोटिस था क्या था वहाँ पे। देखिए ओरिजिनल जो नोटिस है, ये नोटिस मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ यहाँ पे, जो अपलोडिंग ऑफ चेकलिस्ट जो था वो पाँच तारीख को कंप्लीट हो जाना चाहिए था। अभी बहुत सारा स्टूडेंट्स जो हैं उन लोगों का पाँच तारीख का जो वो तक कंप्लीट हो चुका है, लेकिन बहुत सारा स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा है कि सर आ, मेरा जो चेकलिस्ट है वो दिखा नहीं रहा है या तो फिर शो नहीं कर रहा है, तो मैं क्या करूं। अभी देखिए कल सोमवार है और आठ तारीख से है और कल से जो फॉर्म फिलअप वो स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि पोर्टल में ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जिन लोगों का जो आपका चेकलिस्ट नहीं दिखा रहा है तो आप लोग ये जो विंडो है C U exam window dot in, यहाँ पे एक बार जाइए। देखिए ऐसा अगर इस वेबसाइट में आप लोग जाइएगा तो यहाँ पे ऐसा एक आपका कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन दिखाएगा। तो ये कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन के पास जाके आपका नया हो या फिर पुराना हो, जो भी हो नया होगा तो नया में आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए और उसके बाद इसको कंटिन्यू कीजिए। कंटिन्यू करने के बाद आपको क्या होगा, दिखाएगा आपका पूरा डिटेल्स वहाँ पे क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है। अगर इसमें भी आपको, क्योंकि आ, आपको मैं इस विंडो में जाने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको जो सी यू एग्ज़ाम वाला जो है उसमें आपको आपका नहीं दिखा रहा है शायद, लेकिन अगर इसमें आपका दिखाता है तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और कल से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन अगर इसमें भी आपका नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब आपका जो टोटल डिटेल्स है वो अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। तो आपको क्या करना है, अगर इसमें भी नहीं दिखाता है C U exam window dot in में भी, तो आपको बहुत ही जल्दी अपना जो कॉलेज है और इंस्टीट्यूशन जो भी हो उसमें आपको इन्फॉर्म करना है, जो अथॉरिटीज़ हैं उन लोगों को कि आपका जो चेकलिस्ट है वो शो नहीं कर रहा है, वरना आपका जो फॉर्म फिलअप करने का जो प्रोसेस है वो डिले हो जाएगा। तो जल्दी कीजिएगा और अपना फॉर्म ज़रूर फिलअप कीजिएगा। अभी इसके बाद तो आशा रखता हूँ आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दूसरा वाला जो है, देखिए ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट एक मैसेज आया है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी से आज ही के दिन आया हुआ है और एबीपी एजुकेशन जो है आनंद बाज़ार पत्रिका ग्रुप का, तो उसमें क्या कहा गया है, उसमें कहा गया है कि one medical and one technical college with courses in regional languages in each state, prime minister Modi. तो यहाँ पे ये कहा, क्या कहा गया कि अगर किसी भी स्टेट में एक एटलीस्ट एक मेडिकल कॉलेज और एक टेक्निकल कॉलेज हो जहाँ पे जो स्टूडेंट्स एडमिशन लेंगे वो स्टूडेंट्स अपना जो regionalLanguage है, यानी कि अगर मान लेते हैं कि वेस्ट बंगाल में होता है तो वेस्ट बंगाल में अगर अपना कुछ जैसे कि बंगाली चलते हैं तो बंगाली में जो लोग पढ़ना चाहते हैं बंगाली में पढ़ सकते हैं। तो ये जो है ये बहुत ही बढ़िया एक स्टेप है मैं कहूँगा। और आप लोग जानते भी हैं क्योंकि यूजीसी के कुछ दिन पहले एक नोटिस भी आया था कि फर्स्ट ईयर का जो इंजीनियरिंग का जो स्टूडेंट है वो लोग बंगाली में पढ़ पाएंगे। इसके लिए ये बहुत सारे यूनिवर्सिटी स्टेप भी ले रहा है और किताब जो है वो भी बंगाली में ट्रांसलेशन करने के लिए ये काम चल रहा है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव है क्योंकि अगर हम बाहर किसी भी स्टे यानी कि इंटरनेशनली जाते हैं तो देखते हैं वहाँ पे जै, जैसे कि रशिया में जाते हैं तो देखते हैं वहाँ पे रशियन लैंग्वेज में स्टूडेंट्स लोग पढ़ते हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कितना आगे बढ़ चुके हैं। अभी हम लोग अगर फ्रांस में जाते हैं तो वहाँ पे फ्रेंच में पढ़ते हैं, अगर हम लोग जर्मनी में जाते हैं तो देखते हैं जर्मन में पढ़ते हैं। लेकिन ये इंडिया में ही एक आयरनी है जी, इसलिए क्योंकि ये पहले ब्रिटिश कॉलोनी रह चुका है तो हम लोग को इंग्लिश में सब कुछ पढ़ना पड़ता है। लेकिन हाँ, अभी शायद ये दुख के दिन दूर होने जा रहा है और जो लोग और जो स्टूडेंट्स regionalLanguage में पढ़ना चाहते हैं वो लोग पढ़ पाएंगे। तो with this I come to an end. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, as well as don't forget to subscribe Soumen Nath YouTube channel. Thank you, thank you very much.